Welcome back to technical dost और मैं हूं आपका दोस्त Vineet Kumar. C C three beetel का जो मैंने कैमरा परचेज किया था, इसका मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो आपको दिखाया था। आज मैं बताता हूं इसको मैंने क्यों परचेज किया है। तो यहाँ पर इसके कुछ फीचर्स हैं। थ्री मेगापिक्सल का आपको कैमरा मिल जाता है इसमें, फुल एच डी वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाती है इसमें, दो सौ छप्पन जी बी तक का इसमें माइक्रो एस डी सपोर्ट मिल जाता है आपको, और two way support echo cancellation मिल जाता है इसमें, वाईफाई से कनेक्ट हो जाता है ये। और यहाँ पर आपको क्लाउड स्टोरेज भी मिल जाता है, इसका कुछ एक्स्ट्रा चार्ज आपको पे करना होता है। इसके साथ ही इसके जो फीचर्स हैं, ये पी टी जेड मोड में काम करता है, मोशन डिडक्शन करता है कि आप जिस तरीके मूवमेंट करेंगे कैमरा अपने आप घूम जाएगा, smart tracking, two way talk, आप इससे बात भी कर सकते हैं, और नाइट में भी बिल्कुल क्लियर काम करता है। तो मुझे बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट लगा। अब मैं बताता हूँ आपको इसको किस तरीके से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और स्मार्ट लाइफ करके एक ऐप है जिसको आपको डाउनलोड करना होगा। तो इसको डाउनलोड करने के बाद आपको इसको इंस्टॉल करना होगा, और उसके बाद आपसे ये आपके एग्रीमेंट साइन करने के बाद आपसे आईडी मांगेगा। तो एक जीमेल आईडी आपको इसमें डालनी है, कंट्री इंडिया करना है आपको। जीमेल पर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, उसको डालने के बाद आपका पासवर्ड रीसेट करने के लिए कहेगा आपको ये। तो आप कोई भी पासवर्ड छः से बीस अंक के बीच रख लीजिए। और अब आपको यहाँ पर डिवाइस सर्च करनी है अपनी। तो यहाँ पर ब्लूटूथ को ऑन करके हम डिवाइस सर्च करेंगे और लाइव लोकेशन देखेंगे आप तो beetel CC3 यहाँ पर सर्च में आ गया है। अब इसको हम कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ कि आपके घर में वाईफाई होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपका मोबाइल प्लस आपका जो कैमरा है वो वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए। तो हमारा जो कैमरा है वो कनेक्ट हो गया है। अब यहाँ पर हम डन कर देते हैं और कैमरा लाइव हो गया है, आप देख सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से आप इसको स्मार्ट लाइफ ऐप को इंस्टॉल करके इसको लाइव कर सकते हैं। सब कुछ अपने आप होने लगता है। बहुत ही अच्छा डिवाइस है। यदि आपको इसको परचेज करना है, मैंने नीचे लिंक दे दिया, आप मेरे लिंक से जाके परचेज कर सकते हैं। Thank you.